अशोक Ranchi के आईटीडीसी के साथ करार को एक साल का वक्त पूरा हो चुका है। करार के समय कर्मचारियों से वादा किया गया था कि उनका पूरा बकाया वेतन मिलेगा और उन्हें बिहार या Jharkhand सरकार में नौकरी का ऑप्शन दिया जाएगा। एक साल होने के बाद आज भी कर्मचारी दर दर भटक रहे हैं। उन लोगों से बात की हमारे सहयोगी शाहनवाज अख्तर ने।
Hotel Ashok और उसके दो दर्जन भर कर्मचारी पिछले 46 माह से बिना वेतन के हैं। दरअसल बिहार और Jharkhand के बंटवारे के बाद से ये प्रॉपर्टी विवादों में थी और Jharkhand सरकार ने मुख्यमंत्री बनते ही hemant soren जी ने इस प्रॉपर्टी को Jharkhand की संपत्ति बनाने का निर्णय लिया और आज से ठीक एक साल पहले ही आईटीडीसी के साथ, बिहार के साथ एक बैठक में एक एग्रीमेंट और एमओयू भी साइन हुआ। दो दो corona ईयर्स गुजारा है इनके परिवारों ने और उस पर से 46 महीने का वेतन बकाया है। इनके रोजगार का क्या होगा, इनके बाल बच्चों की ज़िंदगी कैसे चल रही होगी, ये आखिर किसकी चिंता का विषय है। अब तो इन लोगों के पास आम जो संचार साधन है, प्रेस रिपोर्टर्स हैं, उन लोगों ने भी आना छोड़ दिया है। लेकिन बहरहाल इनकी आवाज़ बुलंद करना ज़रूरी है। बताइए क्या तकलीफ है?
हम लोगों को 46 महीना से वेतन नहीं मिला है। एक साल पहले hemant soren ने घोषणा की थी कि इस होटल को हम लोग टेक ओवर करने जा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने अधिकारियों को 8 से 10 हफ्ता का समय दिया था, लेकिन आज एक साल हो गया, हमारा निर्णय अभी तक नहीं हो पाया है।
नहीं, किसी का समायोजन नहीं हुआ है। हम सिर्फ hemant soren को उनका वादा याद दिलाना चाहते हैं कि आप वादा किए थे एक साल पहले, हम आपसे बहुत उम्मीद रखे थे, लेकिन ऐसा क्या सरकार में क्या चल रहा है जो कि 8 से 10 सप्ताह का टाइम दे करके आप एक साल गुजार दिए, उसके बाद भी कोई चहलकदमी नहीं।
होटल Ranchi अशोक कितना ग्लोरीफाइड प्रॉपर्टी है, शहर के बीचों बीच एकर्स ऑफ लैंड है, उसमें होटल की बिल्डिंग भी बनी हुई है, एक बड़ा बैंकेट हॉल भी बना हुआ है और सरकार ने निर्णय भी ले लिया है कि अब इसको Jharkhand का हिस्सा बना लेंगे और इसका कुछ इस्तेमाल करेंगे। और इन कर्मचारियों को भी ऑफर दिया गया था कि जो चाहे वीआरएस ले ले, जो चाहे, अगर नहीं चाहे तो Jharkhand सरकार अपने टूरिज्म डिपार्टमेंट में इनको समायोजित कर लेगा। लेकिन इतना समय बीत गया है, इसका एहसास होना चाहिए कि आज की महंगाई के दौर में 10 दिन काटना मुश्किल होता है राजधानी Ranchi जैसे शहर में। इन लोगों ने 46 महीने कैसे काटे होंगे ये समझा जा सकता है। कैमरामैन दीपक के साथ मैं शहनवाज अख्तर, news11 Bharat, Ranchi.